Hello guys, welcome back to the new video. दोस्तों आज की अपडेट रहने वाली है यामाहा की F Z S V four को लेकर। इंडियन टू व्हीलर मार्केट में यामाहा अपनी bike time to time upgrade करता रहता है और ऑलरेडी आपको पता है कि F Z Deluxe, F Z S V three काफ़ी अच्छा perform Indian two wheeler market में कर रही हैं। लेकिन दोस्तों ये मॉडल अब थोड़े से तो ओल्ड हो चुके हैं, इस वजह से यामाहा अब F Z S V three को और एफ जी एस डीलक्स को अपग्रेड करने वाला है F Z S V four के अंदर। ऑलरेडी आपको पता है कि यामाहा ने F Z S V four को फेजर नाम से इंटरनेशनल मार्केट के अंदर लाइक ब्राज़ील के अंदर लॉन्च भी कर दिया है, जैसे कि आप ऑफिशियल वीडियो के अंदर देख पा रहे होंगे। ओवरऑल बाइक का लुक जो है एफ जी टू फिफ्टी से इंस्पायर्ड है। बाकी बाइक की हेडलाइट सेम आपको देखने में वही लगती है, बट आपको जो ग्राफिक्स हैं, साइड पैनल हैं और बाइक के ब्रेक टायर और पावर है वो थोड़ी सी आपको डिफरेंट देखने को मिलती है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। इंडियन टू व्हीलर मार्केट के अंदर अब Yamaha F Z S V four को लाइक फेजर को F G S V four के नाम से इंडियन टू व्हीलर मार्केट के अंदर लॉन्च करेगा। इस बाइक के अंदर आपको क्या चेंज देखने को मिलेंगे अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल मॉडल के, इसमें आपको इंडियन टू व्हीलर मार्केट में क्या क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे, क्या इस बाइक के प्राइस रहने वाले हैं और बाइक कब तक ये लॉन्च होगी इंडियन टू व्हीलर मार्केट के अंदर, ये सारी डिटेल आपको इसी वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएगी। तो आप वीडियो लास्ट तक देख लेना। जो भी Yamaha F Z S V four का वेट कर रहे हैं, ये वीडियो आप लास्ट तक देख लेना, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं बाइक के चेंजेस के बारे में। तो बाइक के अंदर आपको लुक डिज़ाइन थोड़ा सा आपको चेंज देखने को मिलेगा अकॉर्डिंग टू करंट मॉडल। वहीं बाइक के अंदर आपको पावर में भी थोड़ा सा इंक्रीजमेंट देखने को मिलेगा। साथ ही आपको लाइक कलर स्कीम भी प्रीमियम देखने को मिलेगी डिफरेंट टाइप की, एंड बाइक के अंदर आपको लाइटिंग सेटअप भी डिफरेंट देखने को मिलेगा। साथ ही साथ स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारे फीचर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहला बाइक के अंदर आपको लुक डिज़ाइन ग्राफिक्स में चेंजेस देखने को मिलेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रंट में आपको डिफरेंट टाइप की हेडलाइट देखने को मिलती है। बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छी ग्लॉसी फिनिश की कलर स्कीम देखने को मिलेगी, मडगार्ड एंड आपको लाइक फ्यूल टैंक के ऊपर। वहीं बाइक के अंदर आपको काउल काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। लाइक बाइक की हेडलाइट के नीचे आपको एक ब्लू टाइप का काउल देखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। वहीं बाइक के फ्रंट में हेडलाइट के ऊपर स्मॉल टाइप का कॉम्पैक्ट सा आपको विंड वाइजर भी देखने को मिलेगा। इस बाइक के अंदर आपको like all L E D lighting setup देखने को मिलेगा। फ्रंट में आपको L E D projector headlight with L E D D R Ls के साथ day time running, and bike के अंदर आपको टेल लाइट भी एल ई डी देखने को मिलेगी, जो कि आपको M T fifteen V two वाली देखने को मिलेगी। बाइक के अंदर आपको इंटरनेशनल मार्केट के अंदर आपको हेलोजन इंडिकेटर ऑफर किए गए हैं, लेकिन Yamaha Indian two wheeler market के अंदर F Z S V four के एल ई डी इंडिकेटर ऑफर कर सकता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, जिसकी वजह से बाइक के अंदर आपको all L E D lighting setup देखने को मिलेगा। साथ ही बात करें बाइक के इंस्ट्रूमेंट कंसोल के बारे में, तो दोस्तों इस बाइक के अंदर आपको meter newly design instrument console देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको सारे लाइक रिमाइंडर फीचर के साथ आपको मोबाइल ब्लूटूथ वाले कनेक्टेड फीचर ऑफर किए जाएंगे। दोस्तों बाइक के इंजन पावर के बारे में बात करें तो आपको एक सौ उनचास सीसी का four stroke single cylinder engine ही देखने को मिलेगा, लेकिन इस बार आपको फोर वॉल्व इसमें आपको देखने को मिलेंगी। साथ ही आपको पावर पंद्रह पी एस की ऑफर की जाएगी। वहीं बाइक के इंजन में आपको चौदह न्यूटन मीटर के आसपास टॉर्क देखने को मिलेगा। इस बाइक के अंदर आपको फाइव गियर बॉक्स ट्रांसमिशन ही ऑफर किए जाएंगे। बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छा कॉम्पैक्ट टाइप का काफ़ी बल्कि आपको एग्जॉस्ट सिस्टम देखने को मिलेगा डुअल कलर टोन में। लाइक इसमें आपको सिल्वर कलर टोन भी देखने को मिलेगी एंड ब्लैक मैट भी देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इस बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे ब्रेक एंड टायर देखने को मिलेंगे। लाइक फ्रंट टायर आपको हंड्रेड सेक्शन का देखने को मिलेगा, रियर टायर आपको हंड्रेड फोर्टी सेक्शन का देखने को मिलेगा। इस बाइक के अंदर आपको दो मॉडल देखने को मिलेंगे। स्टैंडर्ड मॉडल में आपको single channel A B S option देखने को मिलेगा, साथ ही टॉप मॉडल के अंदर आपको dual channel antilock braking system का ऑप्शन देखने को मिलेगा। Overall Indian two wheeler market के अंदर इस बाइक के अंदर दो वेरिएंट ही आपको देखने को मिलेंगे। इस बाइक के अंदर आपको जो मेजर चेंज देखने को मिलेगा बाइक की लाइटिंग सेटअप में, बाइक के अंदर आपको फोर वॉल्व देखने को मिलेंगे एंड बाइक के अंदर आपको लुक डिज़ाइन में जो आपको मेजर चेंजेस देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे फीचर के साथ आपको काफ़ी अच्छी लुक डिज़ाइन ग्राफिक्स के साथ कंफर्ट सीट देखने को मिलेगी, पिलियन ग्रैब रेल देखने को मिलेंगे एंड बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छा लाइक कंफर्ट राइडिंग पोजीशन के साथ आपको अच्छे कंफर्ट फीचर भी ऑफर किए जाएंगे। ओवरऑल इस बाइक के अंदर आपको कलर्ड एलॉय व्हील ऑफर किए जाएंगे, जैसे कि आपको करंट मॉडल के अंदर देखने को मिलते हैं। इस बाइक के price Indian two wheeler market के अंदर लाइक टेन थाउजेंड इंक्रीज देखने को मिलेंगे करंट मॉडल के अकॉर्डिंग। वहीं बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे लाइक साइड पैनल भी देखने को मिलेंगे। बाकी ओवरऑल बाइक के अंदर जो लुक आपको ऑफिशियल वीडियो में देख पा रहे हैं, जो ब्राजील के अंदर आपको देखने को मिलता है, सेम एज it is आपको ऐसा ही देखने को मिलेगा और बाइक के अंदर आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपको इस बाइक से रिलेटेड कोई भी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये bike Indian two wheeler market के अंदर ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर यामाहा कभी भी लॉन्च कर सकता है। इस बाइक का जो भी वेट कर रहे हैं वो कर सकते हैं। ये bike Indian two wheeler market के अंदर यामाहा डेफिनेटली लॉन्च करेगा। ऑलरेडी आपको पता है, अपग्रेड करता रहता है टाइम टू टाइम। ओके दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर देना। हमारे चैनल पर आप नए आए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी गाइस मिलते हैं आपसे अगली एक ऐसी न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.